हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पल्पी ओरेंज जूस की रेसिपी इसे मैं किस तरह से बनाती हूँ वही मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल में न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकोन को क्लिक करें जिसे की आपको नॉटिफिकेशन मिलते रहें जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ यहां पर मैंने तीन ओरेंज लिया है उसका छिलका हमने निकाल दिया है और इसमें जो वाइट पार्ट होते हैं उसको भी निकाल दिया है अब मैं ओरेंज को स्लाइसे में इस तरह से काटूंगे इस से सीड्स निकालने में हमें बहुत आजानी हो जाती है और सारे सीड्स निकल जाते हैं तो आप देख सकते हैं मैं इसको राउंड-ाउंड स्लैसेश में काटने के बाद चुरी की साहता से से सारे निकल दूगी यह देखिए यह हो क्या है इसको जार में हम डाल देंगे इसी तरह से हम और स्लाइसे काट लेते हैं और स्टेड निकाल देंगे सारे ओरेंज को हम इसी तरह से स्लाइसेस करके सीड निकाल देंगे ओरेंज का जब हम निकाल देते हैं तो अंदर एक वाइट पार्ट रहता है ज़्यादा से ज़्यादा उसे निकाल दें अगर वो वाइट पाट ज़्यादा चला जाता है जार में तो वो उससे भी कड़वा हटा जाता है जूस में जूस हमेशा याद रखें कि फ्रेश फलोंका ही बनाएं और बनाके आप उसे ज़्यादा देर के लिए ना रखें तुरंत उसे करें नहीं तो वेस्ट हो जाता है जैसे ही जूस बनाया तुरंती उसे सर्फ कर दिया ऐसा होना चाहिए आप देख सकते हैं सारे सीड आसानी से निकल जाते हैं इसमें से चुरी की साइदा से इस तरह से करने से बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं इसमें एड़ कर देंगे शुगर झाल आसानी से चाहिए बहुत आसानी से बहुत है झाल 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 तो जूस बनके रेडी हो चुका है यह काफी थिक है और पल्पी भी है तो आप इस तरह से जरूर बनाएं और मुझे अपने अन्बाव शेयर करना ना भूलें ट्राइ जरूर करें और अपने वैलेबल फीडबेक देना ना भूलें और भी बड़िया बड़िया रेसिपिस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपको यह रेसिपि अच्छी लगी तो इसे लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू सो मच अगर बड़िया झाल झाल